जय माता दी भक्तों, आज का जो वीडियो है ये थोड़ा सा अलग वीडियो है। अलग इसलिए बोलूँगा क्योंकि ये विधि ना आपको कोई नहीं बताएगा और किसी ने नहीं बताई होगी। आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रहा हूँ जिससे आप अपार लक्ष्मी की प्राप्ति कर सकते हो। जी हाँ, आपने सही सुना, हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा हूँ। अगर आपको ये मिल गया और आप इस विधि से कर लोगे ये चीज़, तो आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की अपरंपार कृपा मिलेगी। ठीक है, वैसे तो ये तांत्रिक और साधु संत लोग इस चीज़ को पहचानना अच्छे से जानते हैं, परंतु जब हम गृहस्थ जीवन में होते हैं, अगर किसी को भी कहीं से भी ये नारियल, एकाक्षी नारियल अगर प्राप्त हो गया तो समझो माँ लक्ष्मी प्राप्त हो गई। मैं आपको बता दूं कि नारियल के प्रत्येक फल पर रेशा यानी कि जटा उतारने के बाद टहनी की ओर, जो टहनी की ओर होता है ना, तीन काले बिंदु सबको दिखते होंगे। और मान्यता है इनमें से दो बिंदु नेत्रों के प्रतीक होते हैं और एक मुख का। गौर से देखें तो नारियल का जो गोला होता है ना, वो मानव आकृति से बहुत कुछ मिलता जुलता होता है, ऐसा ही होता है ना। और ये कोई विचलित होने की बात भी नहीं है, क्योंकि नॉर्मली हम ऐसा ही देखते हैं। और ये जो नारियल है तो ये तो नेचर ने ऐसा हमें डेकोरेट करके दिया है, जिसको मतलब हम हर तरीके से देखें तो बहुत ही आकर्षित होता है। जब हम नारियल को फोड़ते हैं, जब उसमें अंदर से वो सफ़ेद नारियल जब निकलता है खाने के लिए, तो उसका मतलब प्रयोग खाने के लिए भी करा जाता है और तंत्र मंत्र विद्या में भी करा जाता है। पर यहाँ इस वीडियो के माध्यम से मैं कुछ तंत्र का बताने वाला हूँ, यानी कि माँ लक्ष्मी को कैसे आप खींचे चले अपने घर की ओर स्थिर वास दिलवा सकते हो ना, इस एकाक्षी नारियल से आपको बहुत बेनिफिट मिल सकता है। तो कई नारियल में आप देखोगे किसी किसी गोले पर तीन के बदले दो ही बिंदु होते हैं, और अर्थात उस पर दो नेत्रों की जगह एक ही नेत्र और मुख होता है, है ना। तो एकाक्षी नारियल जो होता है बहुत कम मात्रा में प्राप्त होता है, सबसे पहली बात तो। और इसकी पहचान जो लोग सिद्धि करते हैं, साधना करते हैं, वो लोग आसानी से इसको पहचान सकते हैं। और जो आध्यात्मिक साधना सिद्धि जो करते हैं, वो जो विद्वान लोग होते हैं ना, वो इसका जो भी विचरण करते हुए एकाक्षी नारियल को प्राप्त भी कर लेते हैं। अब अगर ये एकाक्षी नारियल आपको प्राप्त हो जाता है तो इसके लाभ क्या हैं, सबसे पहले तो वो सुन लीजिए। बहुत काम की चीज़ बता रहा हूँ, आप बहुत कम ये चीज़ें सुनते होंगे, समझते होंगे। कोई भी इंसान अगर बिना स्किप करे ये लाभ सुन ले और ये विधि चला ले, मैं हंड्रेड परसेंट आपको गारंटी दे रहा हूँ, माँ लक्ष्मी आपके घर में आएंगी आएंगी, अनधन के भंडारे भी भरेंगे, रोग भी कट जाएंगे, पुरानी से पुरानी बीमारी भी कट जाएगी। बस पाना क्या है, एकाक्षी नारियल। एकाक्षी नारियल से जो है, एक तो सबसे पहली, जैसे जब मैंने बताया कि माँ लक्ष्मी की अपरंपार कृपा मिलती है, क्योंकि वो माँ लक्ष्मी का प्रतीक है। एकाक्षी नारियल की स्थापना से जो आपकी स्थायी संपत्ति है, प्रॉपर्टी है, उसमें भी वृद्धि होती है। मतलब दस गुना फल मिलता है, यानी कि आपकी जो प्रॉपर्टी है वो भी बढ़ेगी और आप और जगह भी प्रॉपर्टी अपनी प्लस कर सकते हो।
इससे नित्य तीन बार अगर आप कोई भी गर्भवती जो स्त्री है वो सूंघ लेना, जिसकी पेट में अगर पीड़ा है, अगर वो तीन बार इसको सूंघ ले तो उस पीड़ा से भी, जो प्रसव पीड़ा जिसे बोलते हैं, डिलीवरी का पेन जिसे बोलते हैं, उससे भी मुक्ति मिल जाती है। यानी कि जो पीड़ा है वो कष्ट है उस समय पे, अगर तीन बार सूंघ ले उस वो स्त्री, गर्भवती स्त्री, तो उससे भी मुक्ति मिल जाएगी। तो कितना मतलब कितनी शक्तिवर्धक है ये एकाक्षी नारियल। जिस घर में एकाक्षी नारियल स्थापित होना, वहाँ कभी भी कोई तांत्रिक प्रयोग नहीं कर सकता। उसका अगर करेगा भी ना, कोई असर ही नहीं होगा। इतना शक्तिशाली है हमारा एकाक्षी नारियल। अगर कोई भी बीमार व्यक्ति है आपके घर में, पुरानी से पुरानी बीमारी है, ग्यारह दिन लगातार सात बार उसके जो सर से लेकर पैर तक आप एकाक्षी नारियल को वार दें और उसके बाद साफ जल में, जो बहता हुआ जल है, बहता हुआ पानी है, वहाँ जल प्रवाहित कर दो ना, उसकी कोई भी बीमारी होगी, कैसा भी रोग है, उस एकाक्षी नारियल के साथ जैसे जल प्रवाहित करोगे वो रोग भी जल प्रवाहित हो जाएगा। तो बहुत कारागार उपाय है, बहुत काम का उपाय। अगर घर पे रोगी है तो एकाक्षी नारियल आप कहीं से भी प्राप्त कीजिए, उस रोगी का कष्ट काटिए। ग्यारह बार आपको ग्यारह दिन तक लगातार ये कार्य करना है। आप देखेंगे उसके जो स्वास्थ्य में है बहुत अच्छा सुधार आएगा। व्यापारिक स्थान, आपकी फैक्ट्री, आपका बिजनेस है जहां आप काम करते हो, उस स्थान पर जहां आप पूजा पाठ करते हो, उस स्थान पर आप पूजन कक्ष में अगर एकाक्षी नारियल को स्थापित कर दोगे ना, तो फिर क्या होगा, ग्राहकों की भीड़ लग जाएगी, सेल में इंक्रीमेंट होगा, इंक्रीज हो जाएंगे सेल्स आपकी, बिजनेस में अनएक्सपेक्टेड ग्रोथ होगी, मतलब दिन दुगनी रात चौगुनी की तरक्की होगी। तो इससे बढ़कर क्या चाहिए यार, एकाक्षी नारियल आपके लिए क्या-क्या नहीं कर सकता। आप करके तो देखो, एक बार पा के तो देखो, कहीं से भी एकाक्षी नारियल मिले, हर नारियल को चेक करो और कहीं से भी मिल सकता है, प्राप्त हो सकता है, उसको लेके आओ, उसका पूजा विधान करना शुरू करो। स्वयं माँ लक्ष्मी को आप पूजन करोगे और जब वो पूजन करोगे तो लक्ष्मी जिस घर में वास करेगी उस घर में कभी पितृदोष, मंगल दोष, राहु केतु दोष, वास्तु दोष, काल दोष, किसी भी प्रकार का दोष नहीं रहेगा, किसी भी प्रकार का ऋण नहीं रहेगा, अन्न और धन के भंडारे भरेंगे, कले कलेश मिट जाएंगे, रोग मिट जाएंगे, संकट मिट जाएंगे, विपदाओं का नाश हो जाएगा। इससे बढ़कर किसी भी घर में कुछ नहीं चाहिए। संतान वृद्धि होगी, वंश वृद्धि होगी, और क्या चाहिए। एकाक्षी नारियल मिल रहा है ना, ज़रूर लेके आना। अब मैं एकाक्षी नारियल की प्रयोग विधि बता देता हूँ कैसे इसका प्रयोग करना है, ठीक है। बहुत ही सिंपल तरीके से चीज़ों को बता रहा हूँ। अगर ये वीडियो आप सुन लें और ज़रूरतमंद लोग को आप शेयर कर दें तो किसी का भी भला आप कर सकते हो। ऐसे वीडियोस आपको हर जगह नहीं सुनने के लिए मिलेंगे, बड़ी ही डिफ़िकल्टीज़ के साथ तंत्र मंत्र ये चीज़ वो चीज़ बताई जाएंगी, परंतु अगर ये सिंपल तरीके से सच्चे मन से सच्चे भाव से उस एनर्जी को आप क्रिएट करके ये कार्य करोगे ना, आपके हंड्रेड परसेंट काम बनेंगे।
अब एकाक्षी नारियल की प्रयोग विधि क्या है कि सर्वप्रथम क्या करना है, एकाक्षी नारियल को प्राप्त कर लेना है आपने कहीं से भी, और उसको तुरंत ही घर लाते ही एक लाल कपड़े में सवा मीटर लाल कपड़ा लेना है और उसको लेकर उस नारियल को, एकाक्षी नारियल को उसके अंदर रखना है। कपड़े के अंदर लक्ष्मी माँ का ध्यान करना है, अपनी प्रॉब्लम्स बोलनी है, जिस इच्छा से आप उस नारियल को घर पे लाए हो, घर की सुख शांति के लिए प्रार्थना करनी है। उसके बाद उस पर बांध देनी है तीन गांठें। तो तीन गांठ आपको बांधनी है। जैसे नारियल रखा, एकाक्षी ने पहले कपड़ा लगाया, उस एक जो सवा मीटर लाल कपड़ा है उसको खोला, उसके अंदर नारियल को लपेटा, फिर तीन गांठ बांधी, ठीक है, एक बांधी, दो बांधी, तीन बांधी। उसके बाद क्या करना है आपको कि ध्यान रहे, इस नारियल को जितने कम व्यक्ति देख सकेंगे ना, उतना अधिक ये नारियल आपके लिए फलदायी होगा, यानी कि फल देगा। तो ऐसी जगह पे आपको रखना है जहाँ पर एकाक्षी नारियल पे किसी की नज़र ना पड़े। एक और दो क्या, मैं तो बोल रहा हूँ कोई भी ना देखे, परंतु डायरेक्शन आपकी नॉर्थ ईस्ट या नॉर्थ या ईस्ट होनी चाहिए। और जो साफ सफाई का आपको ध्यान देना है, उस जगह पे जाले नहीं लगने चाहिए, उस जगह पे टूट फूट नहीं होनी चाहिए, उस जगह पे सीलन नहीं होनी चाहिए, सीपेज नहीं होनी चाहिए, गंदगी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि महालक्ष्मी वहीं वास करती है जहाँ पर ये सब चीज़ें नहीं होती है। तो इन चीज़ का ध्यान रखते हुए आपको उसको लपेट के वहाँ पर टांग देना है या रख देना है। उसके बाद क्या करना है, इस नारियल की तीनों गांठें आपको एक साल के अंदर तीन बार खोलनी है। अब जब भी कोई एक अच्छा समय आ गया है, एकाक्षी नारियल के ऊपर जो लाल कपड़ा उतार कर कपड़ा बदल देना है। अब मैं आपको थोड़ा सा समझा दूं, जैसे दीपावली का पर्व हो गया, महाशिवरात्रि का पर्व हो गया, और होली का पर्व हो गया, रक्षाबंधन हो गया, या कोई भी जो बड़े-बड़े त्यौहार होते हैं या समय होता है, एकादशी हो गई या कोई भी शुक्ल पक्ष का समय हो गया, तो सोमवार या गुरुवार को साथ ही साथ आपको करना है किसी भी शुभ मुहूर्त को देखते हुए, जैसे अभिजीत मुहूर्त होता है, दिन का होता है, सुबह का जो होता है बारह पंद्रह से आसपास, बारह बजे के आसपास, तो उस समय पे भी आप इसको खोल के और नारियल का कपड़ा बदल सकते हो। तो बहुत ही सिंपल तरीके से आपको क्या करना है, साल में तीन बार तो इसके गांठें खोलनी है। जैसे साल, अब नया साल आ रहा है 2024 में आपने इसको स्थापित कर दिया, जिस भी समय मिला उस साल के अनुसार आपने इसे साल भर की काउंटिंग की वैलिडिटी रखनी है। अब आपने क्या करना, कोई होली आई आपने खोल दिया एक गांठ, ठीक है, अपनी इच्छा बोल के एक गांठ खोल दी, फिर दिवाली आई एक गांठ खोल दी, फिर दशहरा आया, जो भी मतलब आपके समय के अनुसार तीन बार आपने खोलना है, थोड़ा सा गैप गैप में खोल देना। और उसके बाद क्या करना है, जब तीसरी गांठ खुल जाएगी तो अगली जब गांठ फिर से बांधेंगे, आपको तीन गांठें फिर से बांधनी है। वो बांधनी कब है, जैसे ही कोई अच्छा समय आ गया, अच्छा मुहूर्त आ गया, उस समय पे आपने बांधनी है, ठीक है। दिवाली पे आप तीसरी गांठ ज़रूर खोल दें या दूसरी गांठ ज़रूर खोल दें या एक गांठ ज़रूर खोल दें, क्योंकि दिवाली पे माँ लक्ष्मी हमेशा हर घर में विचरण करती है, माँ आती आती है, माँ पधारती है। तो बहुत सटीक और सरल जानकारी है एकाक्षी नारियल की। अपार धन संपदा की प्राप्ति करनी है तो माँ लक्ष्मी की अगर आपको घर पे बिठाना है, माँ लक्ष्मी का स्थिर वास करना है, जैसे कहा जाता है ना माँ लक्ष्मी चंचल स्वभाव की होती है, एक जगह पे नहीं टिकती है। तो अगर आपको स्थिर वास रखना है और आप चाहते हो कि दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हो, बस एकाक्षी नारियल कहीं से एडजस्ट कर लो, मंगवा लो, रख लो और पूजन विधि करो, उसको सिद्ध कर दो। माँ लक्ष्मी का जितना मंत्र जाप हो सकता है उसके समक्ष करो। मैं आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता, दिन दुगनी रात चौगुनी से कोई नहीं रख सकता। गाड़ी घोड़ा बंगला धन संपदा हर चीज़ में आप सफल हो जाओगे। ये इतना फलदायी आपका एकाक्षी नारियल है और दस गुना फल देता है, जितनी उसकी पूजा करोगे दस गुना फल देगा। और वीडियो अगर पसंद आ गई और ऐसी वीडियोस और चाहिए ना, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करना मत भूलना और कमेंट में जय माता दी लिख देना। दरबार से बने रहें सभी भक्त, सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाट काली।